मंगलवार छह जून को हज भवन बेंगलुरु में कर्नाटक के हज यात्रियों के हज दो हज़ार तेईस उड़ान समारोह का आयोजन किया गया। इस समारोह में कर्नाटक के मुख्यमंत्री सिद्धरामैया विशेष तौर पर उपस्थित रहकर इस हज दो हज़ार तेईस उड़ान समारोह का उद्घाटन किया। इनके अलावा इस अवसर पर कर्नाटक के Haj and municipal administration minister Rahim Khan, housing Waqf and minority affairs minister B Z Zameer Ahmed Khan, revenue minister Krishna Byre Gowda, Karnataka state Haj committee के चेयरमैन रऊफुद्दीन कचेरीवाला, पूर्व मंत्री रोशन बेग के अलावा डॉक्टर नासिर हुसैन, सांसद सलीम अहमद, अब्दुल जब्बार एम एल सी और उलमा और भारी संख्या में हज यात्री, दूसरे गणमान्य व्यक्ति उपस्थित थे। इस अवसर पर मुख्यमंत्री सिद्धरामैया का सम्मान किया गया। मुख्यमंत्री सिद्धरामैया ने इस शुभ अवसर पर संबोधित करते हुए सभी हज यात्रियों से देश में अमन और शांति के लिए और देश की उन्नति के लिए अल्लाह के दरबार में प्रार्थना करने की अपील की। बता दें कि इस वर्ष कर्नाटक से कुल आठ हजार हज यात्री हज के लिए जा रहे हैं। आज से बाईस जून तक रोजाना फ्लाइट रवाना होंगी। जुमला इक्कीस फ्लाइट जाएंगे। तो वहीं हज दो हज़ार तेईस उड़ान समारोह के समापन के बाद कर्नाटक हज कमेटी के चेयरमैन रऊफुद्दीन कचेरीवाला ने मीडिया से बात करते हुए इस संबंध में विस्तार से जानकारी साझा की। kp news के संवाददाता असलम खान की खास रिपोर्ट।
तौर पर आज का इफ्तिताही इजलास कामयाब रहा, इस मौके पर क्या कह रहे हैं आप, क्या पैगाम आप दे रहे हैं?
देखिए, दो हज़ार तेईस का जो हज का आज फ़्लाइट इनाग्रेशन था हज भवन में, और इस इनाग्रेशन में सिद्धरामैया जी सी एम कर्नाटक स्टेट के उन्होंने और हमारे पे बैरे गौड़ा जी मिनिस्टर और हमारे ज़मीर खान साहब मिनिस्टर और रहीम खान साहब मिनिस्टर साहब और हमारे तमाम उलमा इकराम, M L A, M Ps, M L A और मेंबर्स, सब तमाम लोग इस फंक्शन में मौजूद थे। बहुत अच्छा फंक्शन रहा। बारिश होने के बावजूद भी लोगों की संख्या कम नहीं रही। काफ़ी हज भवन पूरा भरे रहा। हज भवन के आजू बाजू भी हम एल ई डी लगाए थे। काफ़ी लोग हज़ारों की तादाद में आज इस फंक्शन में रहे। बड़ा कामयाब फंक्शन रहा। मैं सिद्धरामैया जी को हज कमेटी के चेयरमैन की हैसियत से हमारे कमेटी के मैं तमाम तरफ से उनको बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आज आकर के उन्होंने इस इनाग्रेशन किए और बड़ा कामयाब इस फंक्शन रहा। इसमें ख़ास तौर पे हाजियों से उन्होंने दरख्वास्त की है कि आप अपने परिवार के लिए और इस देश के लिए, इस मुल्क के लिए आप दुआ कीजिए, अमन और शांति के लिए, भाईचारे के लिए, उसके साथ साथ इस देश की तरक्की के लिए। वो भी उन्होंने अपनी गुजारिश की है तमाम हाजियों से। अल्हम्दुलिल्लाह इस साल हमारे आठ हज़ार हाजी जाएंगे। तो आज रात देर रात हमारा पहला काफ़िला यहाँ से एयरपोर्ट से सऊदी अरब के लिए जाएगा। आज पांच फ़्लाइट है। उसके साथ साथ ये सिलसिला बाईस तारीख तक चलते रहेगा। लगभग हमारे इक्कीस फ़्लाइट है, आठ हज़ार के आसपास हाजी है। तो बड़ी खुशी का दिन है आज हमारे हज कमेटी के लिए, क्योंकि आज सिद्धरामैया जी का जो स्पीच था और ज़मीर खान साहब का जो भी स्पीच था वो बहुत ही इम्पोर्टेंट रखने वाला स्पीच था, क्योंकि सिद्धरामैया जी तो बहुत ही उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशंस के बारे में, ख़ासतौर पे मुसलमानों के लिए माइनॉरिटी के बारे में उन्होंने बहुत कुछ कहा है कि आपका हक़ जो भी है वो मैं हक़ दिला के रखूँगा और आपके जितने भी जो भी डेवलपमेंट के लिए जो मुझसे सपोर्ट हो रहा है मैं वो सपोर्ट करने के लिए तैयार हूँ। और मैं एक हज कमेटी के चेयरमैन की हैसियत से मैं भी एक उनके सामने दरख्वास्त रखा हूँ कि हमारे चार हज भवन का आगाज़ करना है, यानी कि उसको फाउंडेशन डालना है। जैसा कि मंगलूर में हमारे हज हाउस के लिए ऑलरेडी दस करोड़ पहले ग्रांट दिए थे, वो अमाउंट है और उसके लिए जो है जगह का प्रॉब्लम था, जगह भी हमारे एक member M L C B M Farooq साहब दो एकड़ अपनी तरफ से जगह को डोनेट किए हैं, तो वहाँ भी हमको हज हाउस बनाना है। लगभग पच्चीस करोड़ तो लगेंगे हज हाउस में। तो ये तो उसके साथ साथ गुलबर्गे का भी हमारे पहले के जो मंत्री थे ख़मरुल इस्लाम साहब, उनके समय में वहाँ पे भी जो जगह का मामला था वो भी चार एकड़ जगह हमारे लिए बनाया गया है, जगह है वो, उसका भी कंपाउंड वॉल हम एक करोड़ खर्च करके बनाए, तो वहाँ का भी हमको हज हाउस का काम चालू करना है। हुबली में भी हमको वहाँ के भी अंजुमन और भी दूसरे लोग जगह देने के लिए तैयार है, वहाँ पे भी प्रोसेस में है। उसके साथ साथ bidar में भी मैं एक bidar का हज कमेटी चेयरमैन और अभी मुबारकबाद है हमारे bidar वालों के लिए कि रहीम खान साहब भी हमारे ही शहर से, हमारे ही गांव के मिनिस्टर हैं, तो हम मिनिस्टर और चेयरमैन एक ही गांव के हैं, तो हम भी ये कोशिश कर रहे हैं कि bidar में भी एक हज हाउस बड़े पैमाने पे बने। उसके लिए भी मैं जगह के लिए एक चार एकड़ डी सी को अप्लीकेशन दिया हूँ, वो ऑलरेडी तहसीलदार प्रोसेस में है। तो मैं सी एम साहब सिद्धरामैया जी से इस बात की दरख्वास्त किया हूँ कि आप चार हज हाउस के लिए इस बड़ा सा बड़ा ग्रांट दीजिए और उन्होंने वादा भी किए हैं कि मैं ग्रांट दूंगा। तो इंशाल्लाह एक सौ करोड़ का आज बेंगलुरु के अंदर एक हज भवन है जो कोविड सेंटर में काम आया और यहाँ के एन जी ओ के लिए, बड़े वॉलंटियर प्रोग्राम्स के लिए, बहुत दूसरे जनरल प्रोग्राम के लिए काम आ रहा। तो उसी तरह से और हमारे चार हज हाउस अगर तैयार हो जाए तो हज के तरबियती कैंप, हज के प्रोग्राम, उसके साथ साथ इस्लामिक प्रोग्राम, जो भी सोशल एक्टिविटीज़ होंगी उससे कौम का, कम्युनिटी का और जनता का, आवाम का भी बहुत बड़ा फ़ायदा होगा। क्योंकि मैं सिद्धरामैया जी को ये भी बताया कि टी टी ट्वेंटी में लगभग हमारे पास बीस दिन छः सौ पुलिस वालों को हम रहने का अरेंजमेंट किए थे फ्री ऑफ कॉस्ट। ये हमने हज कमेटी की तरफ से दिए, वो लोग भी पुलिस डिपार्टमेंट भी हमको बहुत शुक्रिया अदा किए क्योंकि हमको इतना से अच्छा अरेंजमेंट, एयर कंडीशन रूम्स वगैरह दिए। इसके लिए हज कमेटी के लिए बहुत पुलिस डिपार्टमेंट भी हमको शुक्रिया अदा किया। और बड़े बड़े इस्लामिक प्रोग्राम, एन जी ओ के प्रोग्राम्स और भी बहुत से प्रोग्राम हमारे हज हाउस में बेंगलोर में हो रहे हैं, तो इससे दूसरे डिस्ट्रिक्ट में भी फ़ायदा पहुँचेगा। फिर एक बार मैं सिद्धरामैया जी का बहुत शुक्रिया अदा करेंगे।
अभी बारह बजे दुआ होगी, उनका फ़्लाइट चार बजे है, तीन घंटे पहले वो बेंगलोर इंटरनेशनल टर्मिनल में पहुंचना पड़ता है, तो उसके प्रोसेस होते हैं। आज चार फ्लाइट है, पांच फ्लाइट है, हर फ्लाइट में डेढ़ सौ लोग हैं, तो वो लोग को भिजाने के लिए भी काफ़ी टाइम लगता, तो हम लोग तीन घंटे पहले भिजाना पड़ता, तो उसका प्रोसेस चल रहा है। तो बारह बजे से हमारे उलमा इकराम मौलाना की दुआ होगी। दुआ के बाद हाजी यहाँ से लब्बैक कहते हुए एयरपोर्ट के लिए पहुँचेंगे, वहाँ पे भी उनकी दुआ होगी। वहाँ से उनको प्लेन में बिठा के सऊदी अरब मदीना मुनव्वरा के लिए भेजा है।
सर, जो bidar में प्रपोजल जो डाले ना, वो लोकेशन वही मैलूर रहेगा क्या और दूसरा कोई?
हाँ, मैलूर का ही रहेगा। मुझे मैं एप्लीकेशन मैलूर का ही दिया हूँ ऑलरेडी। वो फॉरेस्ट चार एकड़ लैंड है, उस पास में फॉरेस्ट भी है और एयरपोर्ट नज़दीक है, ख़ास तौर पे एयरपोर्ट नज़दीक है। आने वाले दिन में अगर वहाँ से हमारा टर्मिनल हो या हमारे हाजी जाना पड़े तो एयरपोर्ट से बहुत इंपॉर्टेंट सहूलत होती, इसलिए भी मैं मैलूर की जगह पे प्रेफरेंस दिया जा रहा है।
सर हाजी bidar के जो है अभी bidar के हैदराबाद से जाने वाले हैं, तो वहाँ पर कब होने वाला है सर?
अभी मेरे को कुछ देर पहले मालूम पड़ा कि हैदराबाद के जो हमारे bidar, गुलबर्गा, रायचूर के हाजी है, उनका बारह तारीख, तेरह तारीख, चौदह तारीख को ऐसा कुछ कंफर्मेशन मिल रहा। तो जो जो डिस्ट्रिक्ट के है वो डिस्ट्रिक्ट को एक एक दिन प्रेफरेंस देती है। जैसा कि bidar के एक ही काफिला जाता है, वहाँ के साढ़े तीन सौ है तो तीन फ्लाइट जाएंगे एक दिन। रायचूर के है, गुलबर्गा के है, तो गुलबर्गा वाले मुझे फ़ोन किए थे, अठारह तारीख का हमारा कंफर्मेशन हुआ है, तो इंशाल्लाह अठारह तारीख के लिए हम हैदराबाद से सऊदी अरब के लिए जाएंगे इंशाल्लाह। Thank you.